So everyone was bullish on Render few days back. Render एक ऐसा कॉइन है जिसको सभी जानते हैं। अब यहाँ पे एक नया कॉइन आया है जिससे रेंडर से लोगों को कंपेयर करने की आदत हो गई है और बोला जा रहा है कि ये एक रेंडर किलर है। मैं भी इस कॉइन पे काफ़ी बुलिश हूँ, बट इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे ये कॉइन काफ़ी अच्छा रिटर्न हमें आने वाले फ्यूचर में दे सकता है और क्या सही में एक रेंडर किलर है। सो यहाँ पे आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इस कॉइन के बारे में कुछ चीज़ें। आपको उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा कि कैसे आपको मून बॉयज़ फूल करते हैं। कल सीपीआई डेटा आया था, राइट। आज आप शाम को ये साढ़े सात बजे वीडियो देख रहे हैं, मैं कर रहा हूँ सुबह सात बजे से रिकॉर्ड, ठीक है। सो यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जो TRADING होती है वो इवेंट्स के बारे में नहीं होती। मैं आपको बताऊंगा कैसे मैंने सीपीआई में पैसा बनाया, फिर बात करेंगे इस कॉइन के बारे में, फिर बात करेंगे कि क्या ये रेंडर का कंपटीशन है, ये एक मिथ है या फिर ये सच है, और फिर बात करेंगे प्राइस प्रेडिक्शन चार्ट और स्ट्रैटेजीज की जो आप यूज़ कर सकते हैं फॉर बाइंग दिस कॉइन। अगर आपको ये वीडियो काम की लगती है तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, क्योंकि कल आ रही है एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो सोलाना ईकोसिस्टम कॉइन्स पे, जहां पे आप इस बुल रन में काफ़ी अच्छा पैसा बना सकते हैं। सोलाना पे एक डेडिकेटेड वीडियो हमने थोड़े दिन पहले बनाई थी, उसमें लोगों को काफ़ी सारी चीज़ें, काफ़ी सारे लेवल्स मैंने बताए थे जो उनके काम आज आ रहे होंगे, जहाँ पे हमने अनबाइस्ड रिसर्च दी थी, बताए थे कैसे यहाँ पे आपको अभी बाय नहीं करना है और कौन से लेवल पे आपको इंटरेस्टेड रहना चाहिए बाय करने के लिए, कैसे आपको रिस्क मैनेज करना है। सो इस टाइप की वीडियोस अगर आपको पसंद आती है तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। और साथ ही साथ नीचे दिया गया है TWITTER और TELEGRAM का लिंक, जहाँ पे जाके आप ऑफिशियल लिंक से हमें ज्वाइन कर सकते हैं। TWITTER पे मैं काफ़ी सारी चीज़ें डालता हूँ जो यहाँ नहीं डालता हूँ, और TELEGRAM पे आपको मिलेगी डिटेल दो हमारे ग्रुप्स की, राइट। एक है लक्ष्मण प्राइवेट सर्कल और एक है T B V pro. T B V pro में टोटली फ्री एंट्री है, वहाँ पे एक छोटा सा पोर्टफोलियो मैं मैनेज कर रहा हूँ जो मैं बुल रन के एंड तक ग्रो करूँगा आपके साथ मिलकर, अपनी स्ट्रैटेजी आपको बताऊंगा, अपनी प्लानिंग आपको बताऊंगा। और वहाँ पे अगर आपको लग रहा है आप लेट हो गए तो उसके चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ बॉट लगा हुआ है ऑटोमेटिकली, आपको किसी को मैसेज करने की जरूरत नहीं है। स्टेप्स वहाँ लिखे हुए हैं, पिंड है टी बी वी ऑफिशियल में जो नीचे दिया गया है लिंक, और वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो और कॉपी कर सकते हो हमारे पोर्टफोलियो को एज इट इज़, राइट। और वहाँ पे मैं प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ काम कर रहा हूँ, तो ये तो नहीं बोलूँगा कि हंड्रेड एक्स बना दूंगा, बट एक अच्छा गेन बना के हम उस पोर्टफोलियो से निकलेंगे, ठीक है। आपको वहाँ पे सौ दो सौ डॉलर का आपका पोर्टफोलियो होना चाहिए and then you are good to go. So यहाँ पे हम बात करेंगे सबसे पहले तो TRADING की, पर उससे पहले एक बात करनी है आपसे ज़रूरी है। काफ़ी सारे लोगों का कमेंट आ रहा था कि रेंडर जो है डीलिस्ट हो रहा है बाइनेंस से और काफ़ी सारे एक्सचेंजेस से। देखो, अगर आपका, अ, एक्सचेंज सपोर्ट नहीं कर रहा है, सिर्फ रेंडर को डीलिस्ट कर रहा है, तो वहाँ से आपको विड्रॉ कर लेना चाहिए और ऐसे एक्सचेंज पर डालना चाहिए जो सपोर्ट कर रहा हो कन्वर्ज, अ, कन्वर्जन। इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो मेरे TWITTER पे आपको मिल जाएगी जो मैंने डाली थी, जिसको अठारह हज़ार लोगों ने देखा है और, अ, काफ़ी सारे लोगों ने अप्रिशिएट भी किया, क्योंकि हमने फर्स्ट डे पे ये बता दिया था कि यहाँ पे ये डीलिस्ट नहीं हो रहा है, ये चेंज हो रहा है सोलाना नेटवर्क में, तो इसमें कोई फड वाली बात नहीं है। ऑल्दो यहाँ पे लोग घबराए हुए हैं जिनको नहीं समझ आ रहा है हो क्या रहा है एक्चुअली। अगर आप ये वीडियो देख लोगे तो बहुत सारी चीज़ें आपके लिए क्लियर हो जाएंगी। ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई थी क्योंकि काफ़ी सारे लोग हमारी कम्युनिटी में रेंडर होल्ड करते हैं काफ़ी टाइम से। सो यहाँ पे बात आती है जब TRADING की, तो सीपीआई से पहले ही आप देख सकते हैं सेवन फोर्टी फोर ए एम का ट्वीट है, ग्यारह जुलाई का, राइट। यहाँ पे मैंने लिखा था कि पोवल जो है, यानी कि जो सीपीआई आएगा वो दोनों रेड एरियाज़ को और ग्रीन एरियाज़ को ले जाएगा। और यहाँ पे अगर आप देखते हो आज का bitcoin प्राइस एक्शन, तो कल रेड एरिया को ले लिया गया। यहाँ पे बहुत सारे लोग, मैं बोल रहा हूँ कि फोमो कर रहे थे कि सीपीआई बहुत अच्छा है, पंप होगा bitcoin. देखो सीपीआई अच्छा आना अच्छा होता है रिस्की एसेट्स के लिए, गोल्ड के लिए, bitcoin के लिए, स्टॉक्स के लिए। बट यहाँ पे हुआ क्या, फिर ये गिरा क्यों यहाँ पे, ये क्वेश्चन आपके माइंड में होगा। और ये रहा रेड एरिया, ये रहा ग्रीन एरिया, ग्रीन एरिया को भी ले लिया। आज का प्लान मैं दे चुका हूँ, ऐसा रोज चार्ट अपडेट मैं TWITTER पे डालता हूँ, तो आप TWITTER पे फॉलो कर सकते हो। मैं आपको एक चीज़ दिखाऊंगा आगे की वीडियो कंटिन्यू करने से पहले। अब मैंने यहाँ पे आपके लिए कुछ डेटा मार्क किया है, सो आप इस डेटा से समझ सकते हो कि कैसे आपको सिर्फ इवेंट बेस्ड TRADING नहीं करनी है। अगर आप एक ट्रेडर हो, ठीक है, अगर आप इवेंट बेस्ड इन्वेस्टिंग भी कर रहे हो तो भी आपके लिए चीज़ खतरनाक होगी। तो ये पास्ट की कुछ डेट हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। दो हज़ार तेईस में कल जो सीपीआई आया वो लोअर देन एक्सपेक्टेड था, है ना, लोगों को एक्सपेक्टेड था कि कम आएगा 3.1 और उससे भी कम आ गया, तो काफ़ी बुलिश हो गए लोग। और काफ़ी सारे ट्वीट्स आपने देखे होंगे, काफ़ी सारी वीडियोस देखे होंगे, bitcoin to the moon, bull rally, वो सारी बातें कहीं ना कहीं सही भी हैं और गलत भी हैं। अगर आप देखोगे तो ये सारे इवेंट्स पे जो मार्क कर रखे हैं डेट वाइज, इन पे जो सीपीआई डेटा आया था वो लोअर देन एक्सपेक्टेड आया था। सबसे पहले देखते हैं जनवरी 2023 में क्या हुआ था, पंप हुआ था मार्केट सीपीआई के बाद। बट आप एक चीज़ देखोगे तो यहाँ पे ट्रेंड ही पंप का था पूरा, ठीक है। और उसके बाद अगर आप यहाँ पे चीज़ देखते हो फरवरी में, तो फरवरी में भी एक पंप आया सीपीआई के बाद, ठीक है। और यहाँ पे पर क्या हुआ, मार्च में सीपीआई बढ़िया आया, पर अगले दिन डंप आया, एक, एक रेड कैंडल आई, फिर कंटिन्यूशन मिली। उसके बाद अगर आप देखते हो तो सीपीआई वाला दिन जो गया वो रेड गया, उसके बाद कंसोलिडेशन हुआ, उसके बाद आपको डंप मिला bitcoin में। उसके बाद अगर आप देखते हो मई में, तो आपको सीपीआई तो बढ़िया मिला, बट bitcoin धीरे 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 डाउन साइड जाता रहा और साइडवेज एंड डाउन रहा bitcoin. देखो यहाँ से अगर आप देखोगे सीपीआई से तो नेगेटिव रिटर्न मिला आपको, राइट। और यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो ट्यूसडे को तेरह जून को 2023 में सीपीआई आया नेगेटिव, यानी कि हमारी मार्केट के लिए तो पॉजिटिव ही आया, लोअर देन एक्सपेक्टेड आया। और यहाँ पे सीपीआई का अगला दिन जो था वहाँ पे कितना परसेंट डंप देखने को मिला आपको, ये देखिए 4.5% का डंप bitcoin में, जो कि काफ़ी होता है। अगर आप लीवरेज पे पोजीशन लेके बैठे हो तो आपको तो काफ़ी दिक्कत हुई होगी। तो ये चीज़ आपको ये सिखाती है कि सिर्फ किसी इवेंट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। अगर इवेंट बुलिश आया तो ज़रूरी नहीं है crypto मार्केट उसी के अकॉर्डिंग चलेगी। crypto मार्केट हाईली मैनिपुलेटिव है। यहाँ पे एक तो मार्केट कैप बहुत छोटी है, है ना, और बहुत ईजी है मैनिपुलेट करना वेल्स के लिए आपको। सो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, अगली बार जब आप ट्रेड करोगे किसी भी इवेंट को तो सिर्फ इवेंट को नहीं, चार्ट पे देख के अपनी स्ट्रैटेजी को देख के ट्रेड करो। मैंने कैसे पैसा बनाया सीपीआई पे, मैं आपको ये बताता हूँ। सो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने यहाँ पे एक ट्रेड शेयर किया था दस तारीख के अराउंड, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। दस तारीख को मैंने सोलाना का एक शॉर्ट ट्रेड अपडेट किया था यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे उस ट्रेड के बाद हुआ क्या मेरे साथ, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, जो कि एक ऑनेस्ट चीज़ हुई। यहाँ पे 66% तो एक बीटीसी का ट्रेड मेरा प्लस गया और 10% का स्टॉप लॉस मेरा हिट हो गया सोलाना में, चले गए मेरे पैसे 10%। तो ऑल ओवर 50% प्लस रहा वो हमारा दिन, ठीक था। उसके बाद ग्यारह जुलाई, ठीक है, कितने बजे का मैसेज है? लक्ष्मण प्राइवेट सर्कल का मैसेज है। यहाँ पे मैं आपको मैं पहले बता दूँ, जिन लोगों का एक वहम है कि वो लक्ष्मण प्राइवेट सर्कल में आएंगे उनको कॉल दूंगा रातों रात अमीर बना दूंगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। आपके पास पेशेंस है सीखने का, आपका एक लॉन्ग टर्म गोल है तो आप लक्ष्मण प्राइवेट सर्कल ज्वाइन करना, वरना मत करना। कॉल वॉल मैं ऐसे देता नहीं हूँ, ठीक है। अगर आपको सीखना है खुद से, आप कुछ करना चाहते हो तो बिल्कुल आप ज्वाइन कर सकते हो। उसकी भी डिटेल टीबीवी ऑफिशियल में पिंड है। सो यहाँ पे बताया था सेम आइडिया है सोल का, जब बीटीसी डंप करेगा I will short SOL and अगर मेरा इनवैलिडेट हो गया ट्रेड तो मैं छोटा सा एक स्टॉप लॉस ले लूँगा। और आज सुबह जब मैं उठा तो 109% प्रॉफिट हमें सोल के ट्रेड में हो रहा था। सो यहाँ पे सीपीआई बुलिश आया तो इसका मतलब ये नहीं कि हम भी बुलिश हो रहे हैं। चार्ट अगर बेरिश है तो बेरिश है। ट्रेंड को आप आ, मैं बोलूँगा नहीं कर सकते चैलेंज। और भी बहुत सारी चीज़ें होती है देखने वाली। तो सिर्फ सीपीआई आया पॉजिटिव और आपने दो चार ट्वीट देखे, दो चार वीडियो देख ली और लॉन्ग कर दिया तो आपका नुकसान होगा। ये चीज़ मैं इस वीडियो से हटके आपको बता रहा हूँ, बट इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपका नुकसान ना हो। और आप हमारे साथ ट्रेडिंग सीखना चाहते हो, खुद भी करना चाहते हो एनालिसिस और ये सब चीज़ें सीखना चाहते हो तो ज्वाइन कर सकते हो लक्ष्मण प्राइवेट सर्कल में। तो यहाँ पे हम बात करेंगे आज के कॉइन की, which is I O dot net, ठीक है। I O dot net basically है क्या? I O dot net is a decentralise computing network, जहाँ पे जी पी यूज़ को रेंट किया जाता है और जी पी यूज़ दिए जाते हैं रेंट पे ताकि लोग उसे यूज़ कर पाए। The internet of G P U is finally here. देखो, एक तो इनका जो बेस्ट साइड मैं बता देता हूँ, पहली बात तो जो रेंडर से कंपैरिजन है इसका, ये रेंडर से कोई कंपैरिजन रखता नहीं है। रेंडर का ये बिजनेस था नहीं अभी तक, अब है, मैं बताऊंगा कैसे है, ठीक है। रेंडर का ये बिजनेस नहीं था कि वो जीपीयू रेंट पे दे रहे हैं या ले रहे हैं, ले रहे थे, बट उनका होल सोल बिजनेस जो था वो थ्री डी मॉडलिंग के अराउंड था, उनके सॉफ्टवेयर के अराउंड था, ओ टी ओ वाई, ठीक है। ऐसा नहीं कर रहे थे कि आपसे जीपीयू ले लिया, किसी और को दे दिया और वो वहाँ पे अपना ए आई रन कर रहा है। बट ये बहुत ज़्यादा बड़ी एक इंडस्ट्री बन गई, तो रेंडर भी यहाँ पे जंप कर गया। बट क्या ये रेंडर का कंपटीशन है? ये रेंडर का कंपटीशन नहीं है, रेंडर का ही एक तरह से प्रोजेक्ट है, बैकअप है रेंडर का। ये देखो मैं आपको दिखाता हूँ, पार्टनर है यहाँ पे रेंडर। तो रेंडर को ये भी एक सेक्टर जो है कैप्चर करना था, तो उन्होंने यहाँ पे आई ओ डॉट नेट को सपोर्ट किया और ये यहाँ पे सपोर्टेड है सोलाना, एप्टोस और रेंडर के थ्रू। अब सोलाना का जो सीईओ है, एप्टोस का जो सीईओ है, रेंडर के जो सीईओ है, तीनों ही बहुत तगड़े बंदे हैं। तीनों ने मिलके यहाँ पे इनिशिएटिव लिया इसको सपोर्ट करने का। तो ये चीज़ आने वाले टाइम में काफ़ी सक्सेसफुल हो सकती है। तो रेंडर का कोई कंपटीशन नहीं है, इनसे दोनों अलग यूज़ केस रखते हैं, हाँ, बट एक तरह से ये रेंडर का ही प्रोजेक्ट है। तो इस चीज़ को लोग नहीं समझते। यहाँ पे बोला जाता है कि इनके पास हंड्रेड एक्स यानी कि सौ गुना ज़्यादा जीपीयू अपने जगह पे एक काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट है। मुझे पर्सनली आईओ ज़्यादा अच्छा लगता है, राइट। सो अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक डेटा है जो मैंने ट्विटर से लिया, चोरी किया, आपको मैं दिखा रहा हूँ। <laughs> तो यहाँ पे आप देख सकते हो पिछले तीन महीने में फीस जो जनरेट करी है प्रोजेक्ट्स ने, तीन प्रोजेक्ट्स का कंपैरिजन है टी पेन प्रोजेक्ट्स का, तो आकाश नेटवर्क ने कम फीस जनरेट किया कंपैरेटिव टू आईओ। आईओ एक नया प्रोजेक्ट है, आईओ बहुत सारे एक्सचेंजेस पे आ गया, ठीक है, और पार्टनरशिप भी ज़्यादा अच्छी है, बैकअप भी ज़्यादा अच्छा है। बहुत सारे लोग ये बहस करते हैं कि बहस करते हैं, चलो उनका एक पॉइंट ऑफ व्यू है, हम सबके पॉइंट ऑफ व्यू को रिस्पेक्ट करते हैं कि रेंडर जो ए के टी है वो डिसेंट्रलाइज है, इसलिए आई ओ से बढ़िया है, आई ओ बेकार है क्योंकि सेंट्रलाइज्ड है। ऐसी ही बात मैंने सुना था चार्ल्स हॉस्किन हॉस्किंसन को करते हुए, जो कि कार्डेनो के सीईओ हैं, और वो बात मैंने सुनी थी 2023 स्टार्टिंग में, 2022 में, और कार्डेनो वहाँ से कुछ भी नहीं कर पाया और सोलाना काफ़ी पंप हो गया। तो इन सब चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देने की आपको ज़रूरत नहीं है। आप एक इन्वेस्टर हो, जहाँ पे आपको हाइप, जहाँ पे आपको फंडामेंटल ग्रोथ मिले, वहाँ पे आपको पैसा बनाना है बस। आपको कोई मतलब नहीं है decentralise centralise, this is all myth, ठीक है। तो यहाँ पे मैं देखता हूँ ग्रेग ओसूरी को, जो कि सीईओ हैं आकाश नेटवर्क के। सो यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा फंड करते हैं अगेंस्ट अदर प्रोजेक्ट्स। इन्होंने आईओ के बारे में भी फंड किया था, अभी पोलका डॉट का ग्रांट का जो फंड आया था, जिसके बारे में मैंने डिस्कशन करी थी आपसे कि ये सिर्फ एक छोटा सा फंड है जिस पे आपको ध्यान नहीं देना है। तो ये दूसरे प्रोजेक्ट्स को लेट डाउन करने के लिए ए के टी में मैं प्रॉफिट बुक करके एग्जिट कर चुका हूँ, ठीक है, प्रॉफिट बुक करके। अब जो लोग बोलेंगे कि भाई ए के टी का आपको नहीं पता, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, भाई ए के टी का मुझे पता है क्या सीन है। ए के टी को मैं आज से नहीं बहुत टाइम से देख रहा हूँ। ए के टी को मैं पॉइंट फाइव, पॉइंट सिक्स से देख रहा हूँ और मैंने यहाँ पे ब्रेकआउट्स भी दे रखे थे। ये देखो ए के टी के बारे में हमने कब बात कर रखी थी, 2023 मई में, जब ज़्यादा लोग नहीं बात कर रहे थे। अब तीन चार डॉलर पे, पाँच डॉलर पे जब वो टच हो गया तो हर कोई ही बात कर रहा है। हमने तो तब बात करी जब कोई ध्यान नहीं दे रहा था, ठीक है। यहाँ पे मैंने बोला हुआ था जून एक तारीख 2023, आज से एक साल पहले की बात हो गई थी, एक साल पहले ही हमने ए के टी को डिस्कवर कर लिया था, ठीक है। वहाँ से हमें बहुत अच्छा गेन भी मिला, हमने प्रॉफिट्स भी बुक कर लिया, एग्जिट भी कर लिया। तो अब मेरा फोकस आई ओ पे है। I don't want to say कि ए के टी बेकार है, but I think I O is better for my portfolio, that is my choice. So अब यहाँ पे बात करेंगे हम चार्ट की, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। अब मार्केट बिहेवियर की बात करेंगे कि मार्केट में बिहेवियर क्या है लोगों का, जो कि काफ़ी ज़्यादा गलत है। अगर आपका भी बिहेवियर ऐसा है तो आप पैसा नहीं कमा पाओगे, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। तो स्टार्टिंग में हमने आईओ को कवर किया था, फर्स्ट डे पे बाइंग करी थी, ठीक है। जिसके बाद IO seventy two eighty percent pump हो गया। तो वहाँ पे कैसे ट्वीट आते थे कि मुझे ज़्यादा खरीद लेना चाहिए था, मैं ज़्यादा खरीद रहा हूँ, मैं सारा ही खरीद रहा हूँ जितना पैसा है उसका, ठीक है। ऐसी बातें लोग करते थे, मुझे एक डिप मिल जाए बस, ये ऐसी बातें करते थे लोग। और जैसे ही ये नीचे आया तो लोग क्या बातें करने लग गए, ये तो शिट कॉइन है, वीसी डंप कर रहे हैं, लो फ्लोट हाई एफडीवी है इसका, कि इसकी जो फुली डाइल्यूटेड वैल्यूएशन है वो बहुत ज़्यादा है और जो सर्कुलेटिंग सप्लाई है मार्केट में बहुत कम है। तो अगर आपका सेंटिमेंट किसी भी चीज़ को लेके, अगर आपका रिसर्च किसी भी चीज़ को लेके चेंज हो जाता है प्राइस के साथ, तो आप थोड़ा बहुत नहीं बहुत कुछ गलत कर रहे हो दोस्त, ठीक है। यहाँ पे स्क्रीन थोड़ी हैंग हो रही है एंड इस वजह से वीडियो बनानी पड़ेगी शायद दोबारा। आ, नहीं ठीक है, चल गया। तो ऐसे भी हमारा काम चल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हो आईओ को। तो सिंपल सी एक चीज़ बता देता हूँ मैं आपको, अगर आपको पसंद नहीं है कि आपका पैसा नीचे जाए, पहले तो मैं यहाँ से सारी ड्राइंग हटाऊंगा, ये जो एक मार्केट की सेंटिमेंट मैंने आपको दिखाई ये मैं हटाऊंगा यहाँ से, ठीक है। और फिर हम आगे बात करेंगे चार्ट की।
इसको हटा लेते हैं। ओके, सो अब अगर आप देखोगे, सबसे पहले हम क्या देखते हैं किसी भी चीज़ में, मैंने आपको बताया पिछली वीडियोस में, हम देखते हैं ट्रेंड। अगर आप देखोगे आईओ का ट्रेंड, तो ये यहाँ क्या कर रहा है दोस्त, ये यहाँ बना रहा है लोअर हाइस, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर आप अभी खरीदोगे तो ज़रूरी नहीं है कि आपको ये पैसे देगा अभी के अभी, ठीक है। लोअर हाइस बना रहा है, यहाँ पे इसने कोशिश करी एक हायर हाई बनाने की, ब्रेकआउट देने की, बट हुआ क्या, अभी सक्सेसफुल नहीं हुआ, कैंडल क्लोज नहीं हो पाई। तो सिंपल सी चीज़ है, अगर आपको इसका ब्रेकआउट कैच करना है तो आपको इसे देखना है डेली में क्लोज होता हुआ 2.5 डॉलर्स के ऊपर। अगर आप ब्रेकआउट कैच करना चाहते हो, मेरी क्या पोजीशन है आईओ के अंदर मैं बता देता हूँ। मेरी दो पोजीशन है, एक एवरेज है 3.6 की, एक एवरेज है दो डॉलर की। 60% मैं हूँ, 40% मेरे हाथ में अभी भी है, तो I am not at risk, ठीक है। मैं इसको इसलिए ऐसा खरीद रहा हूँ क्योंकि मुझे इसमें कन्विक्शन है। आपको ऐसा नहीं खरीदना अगर आपको अपना पोर्टफोलियो रेड नहीं देखना है बिल्कुल भी। सो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको करनी पड़ेगी एक्स्ट्रा मेहनत। एक्स्ट्रा मेहनत कैसे करनी पड़ेगी, आपको ढूंढना पड़ेगा दोस्त ब्रेकआउट को, ठीक है। ब्रेकआउट कब होता है, जब लास्ट हाई के ऊपर प्राइस क्लोज होता है। तो या तो चार्ट पे ध्यान रखो या तो रेडी रहो। और अगर आप ऑर्डर्स लगा रहे हो, देखो 3.6 से दो डॉलर तक का मैंने वेट किया, मैं भी चाहता अगर तो यहाँ पे फटाफट फटाफट एंट्री लेके अपना 100% डाल देता, वो सस्ता हो गया, सस्ता हो गया। बट ऐसा फोमो करके फ़ायदा नहीं होता, ठीक है, क्योंकि देखो यहाँ ट्रेंड तो चेंज हो नहीं रहा है। तो आखिरी फंड अभी मैंने हाथ में रखा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हो एक हमारे लिए जो बेरिश सिचुएशन हो जाएगी 1.95 के नीचे हो जाएगी। फिर मैं यहाँ पे अगर मुझे अपनी लास्ट एंट्री के बाद 40-50% डम दिखेगा तो एक 20% डालूंगा और फिर उसके बाद भी 20% हाथ में रखूंगा। तो अगर मैं किसी चीज़ पर बुलिश हूँ तो ऑल इन नहीं जाऊँगा कभी भी, अपने अगेंस्ट में भी एक सिनेरियो रखूँगा। अगर आप देखोगे फंडामेंटली आईओ का फंडामेंटल अच्छा है और सपोर्ट भी अच्छी है इनको बड़ी बड़ी कंपनीज़ की। ये भी सोलाना इकोसिस्टम में आता है और सोलाना इकोसिस्टम में कुछ कॉइन्स ऐसे हैं जो मैं होल्ड करने वाला हूँ, कुछ कॉइन्स ऐसे हैं जिन पर मैं सिर्फ ट्रेड करने वाला हूँ, कुछ कॉइन्स ऐसे हैं जिनको मैं खरीदना ही नहीं वाला हूँ। तो इसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊँगा और सोलाना इकोसिस्टम में बहुत पैसा बनने वाला है आने वाले कुछ महीनों में। तो आपको वो वीडियो चाहिए तो आज की वीडियो को करिए लाइक और चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, और कल 7:30 बजे आपको वीडियो मिल जाएगी दोस्त। तो ये सिंपल सी चीज़ बता दी चार्ट पे, ज़्यादा कॉम्प्लिकेट करी नहीं मैंने आपके लिए चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ सिंपल सी चीज़ क्या है कि या तो आप पकड़ो एक फॉर्मेशन को जहाँ higher highs and higher lows बन रहे हों, या तो भाई एक अच्छी स्ट्रैटेजी के साथ खरीदना, बट उसके लिए आपको किस चीज़ की ज़रूरत है, उसके लिए आपको ज़रूरत है रिस्क मैनेजमेंट की। क्योंकि जब चीज़ नीचे जा रही है और आप खरीद रहे हो तो आपका पैसा भी नीचे जा रहा है, एंड अगर आप ये बेयर नहीं कर सकते तो अभी आपके लिए समय नहीं है खरीदने का। अगर आपको बिल्कुल भी माइनस देखने का पसंद नहीं है चीज़ तो बिल्कुल भी आपके लिए समय नहीं है। बट हाँ, ब्रेकआउट पे आप ज़रूर कैच कर सकते हो। उसका ब्रेकआउट जब आएगा तो मैं अपडेट ज़रूर करूँगा TWITTER पे, तो TWITTER पे फॉलो कर लीजिएगा। एंड अगर आप हमें हमारा पोर्टफोलियो स्टाइल देखना चाहते हैं, किस तरीके से हम पोर्टफोलियो को मैनेज करते हैं, तो उसके लिए टी बी वी प्रो है। अगर आप सीखना चाहते हैं हमसे ट्रेडिंग, अगर आप सीखना चाहते हैं चीज़ें, खुद ही इंडिपेंडेंटली रिसर्च करना चाहते हैं, चीज़ों को समझना चाहते हैं, रिस्क मैनेजमेंट सीखना चाहते हैं, तो लक्ष्मण प्राइवेट सर्कल में आप ज्वाइन कर सकते हैं। This was the video. Render का कंपटीशन नहीं है, रेंडर का पार्ट है। रेंडर किलर गेन वाइज हो सकता है ऑब्वियसली। अब रेंडर एक इतनी बड़ी मार्केट कैप का कॉइन बन गया तो I don't know कि वो दो हज़ार हज़ार परसेंट देगा नहीं देगा, बट ये 200 मिलियन की मार्केट कैप पे हो सकता है ड्रॉप होकर 150 100 तक मिल जाए अगर मौका मिला तो।
तो वहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी की तरह मैं इसे लूँगा, क्योंकि मैंने अपनी रिसर्च करके मेरा कन्विक्शन पूरा है। अगर आपकी रिसर्च एंड कन्विक्शन नहीं है और आप खरीदने के बाद ही गिरने के बाद यहाँ आने वाले हो और बोलने वाले हो क्यों गिर रहा है, तो आपके लिए नहीं है दोस्त, आपको यहाँ पे ब्रेकआउट कैच करना पड़ेगा। When it goes in uptrend, catch it, book profits, enjoy profits. This was the video. I hope you liked it. आपका कोई मिथ हो तो दूर हो जाए, वो मैं चाहता था, और मैंने आपको बता दिया है कि सीपीआई जैसे इवेंट्स को सिर्फ हाइप में ट्रेड मत करना, आपका पैसा जीरो होने के पूरे पूरे चांस हैं। मिलते हैं दोबारा, see you again, take care. I hope ये वीडियो आपके बहुत काम आए, ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूँगा।